आज इस वीडियो के अंदर हम आपको एक ऐसा कमाल का तरीका बताएंगे जिस तरीके का यूज करके आप whatsapp पर किसी भी पर्सनल चैट को लॉक करके रख सकते हैं, पर्सनल चैट को आप हाइड करके रख सकते हैं। जैसे कि क्या होता है कि अपने हम whatsapp पर किसी भी फ्रेंड से हम बातें करते हैं या हम कॉल पर बातें करते हैं या मैसेज पर, या हमारे पास कोई भी एक गर्लफ्रेंड है और अपने आप गर्लफ्रेंड से बातें करते हैं, लेकिन आपके गर्लफ्रेंड का जो अकाउंट होगा वो आपके whatsapp के होम स्क्रीन पर दिखाई देता रहेगा। अगर बाई चांस आपका फ़ोन आपके फैमिली मेम्बर के पास चला गया या आपके फ्रेंड्स के पास चला गया, तो अगर वो उस फ्रेंड्स ने या उस फैमिली मेम्बर्स ने आपके whatsapp को ओपन कर दिया या आपके सामने ही ओपन आपसे करवा लिया, तो सारी चैट उसको दिखाई दे जाएंगे कि आप आपने किससे किससे चैटिंग की है, और फिर उस चैट को देखने के बाद वह सारा कुछ पढ़ लेगा कि आपने क्या-क्या किसे किसे क्या भेजा हुआ है। तो अगर आप इस प्रॉब्लम को फिक्स करना चाहते हैं और अपने whatsapp पर एक chat lock लगाना चाहते हैं, किसी भी पर्सनल एक चैट को लॉक करके रखना चाहते हैं, तो आसानी से कर सकते हैं। whatsapp ने एक नया फीचर्स लॉन्च कर दिया है, आपको किसी भी अदर एप्लीकेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कैसे करना है, तो सबसे पहले आपने मोबाइल में अपने whatsapp एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिएगा। कुछ इस तरीके से आपका whatsapp एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पर किसी भी पर्सनल चैट को आप हाइड करना चाहते हैं तो आप अपने पर्सनल चैट पर आप क्लिक करेंगे। जैसे कि मान लीजिए हमारे पास एक ये अकाउंट है और इस अकाउंट को हम हाइड करना चाहते हैं। मैंने इस अकाउंट से क्या-क्या बातें की हैं किसी को दिखाई ना दे और यह चैट हमारे होम स्क्रीन पर भी हमें दिखाई ना दे, तो इसके लिए आपको अपनी चैट पर क्लिक करना होगा। चैट पर क्लिक करने के बाद चैट के अकाउंट के नेम पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपका नीचे आना होगा। जैसे आप नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा chat lock, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो बस आपको इस chat lock को यूज करना होगा। जैसे आप इसे यूज करेंगे आपसे बोला जाएगा कंटिन्यू और आपको फिर कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे आपसे बोला जाएगा कि आपको अपना लॉक डालना होगा, या तो आप पैटर्न लॉक डाल देंगे, अगर आपका फिंगर है तो आप फिंगर लगा देंगे। उसके बाद आपकी यह चैट जो होगी वो लॉक हो जाएगी। अब यहाँ से आप बैक आ जाइएगा। अब आपने जिस चैट को आपने लॉक किया है वह चैट आपके होम स्क्रीन पर दिखाई नहीं देगी। अब आप देख सकते हैं कि जिस चैट पर मैंने लॉक अभी-अभी लगाया है वह चैट हमारा कहीं पर भी दिखाई नहीं दे रहा है। तो ये वो आसान तरीका है जिसका आप यूज करके अपने whatsapp पर किसी भी पर्सनल चैट या आप गर्लफ्रेंड का अकाउंट आप लॉक कर सकते हैं और उसे हाइड कर सकते हैं। अब आपके मन में एक प्रश्न जरूर आया होगा कि यार मैंने लॉक कर दिया, मैंने हाइड भी कर दिया, लेकिन हमारा दिखाई कहाँ पर देगा, कैसे दिखाई देगा, क्या और लोग भी देख सकते हैं कि नहीं। तो अब जान लेते हैं कि आपका दिखाई कैसे देगा। तो आपको चलना है अपने whatsapp पर। आपका पर्सनल चैट आपको दिखाई तब देगा जब आप अपने whatsapp के होम स्क्रीन पर इस तरीके से आपका ये है और इसे आप इस तरीके से और इसे आप इस तरीके से स्क्रॉल करेंगे, आप इस तरीके से स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपका वह लॉक फोल्डर निकल कर आ जाएगा। बस आपको इस लॉक फोल्डर पर क्लिक करना है, अपना लॉक डाल देना है या अपना फिंगरप्रिंट लगा देना है। उसके बाद आपका सारा चैट जो होगा लॉक में वो यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। अब आप इस पर क्लिक करके उसके चैट देख सकते हैं, उससे आप बातें कर पाएंगे। और इसी तरीके से अगर आप उसे हटाना चाहते हैं, अनलॉक करना चाहते हैं, तो उसके अकाउंट पर क्लिक करिएगा, नेम पर क्लिक करिएगा और यहाँ से आप लॉक को बंद कर देंगे तो वह चैट आपकी फिर से वापस आ जाएगी आपके होम स्क्रीन पर। तो ये वो पूरा प्रोसेस है जिसका आप यूज करके किसी भी पर्सनल चैट को आप लॉक कर सकते हैं अपने व्हाट्सएप पर और उसे आप हाइड भी कर सकते हैं और किसी भी अदर एप्लीकेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब अगर आपको यार ये वीडियो पसंद आया हो तो यार वीडियो को लाइक कर सकते हैं। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाइएगा। और हाँ, फ्री में अर्निंग करना चाहते हैं तो एक बार हमारे Telegram चैनल को भी चेकआउट कर लीजिएगा। वीडियो पूरा देखने के लिए हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद।